हाँ नमस्कार आप सभी का एजुकेशन नौलिश्टी पर आर्दिक स्वागत करता हूँ कैसे आप सभी जी आरियाना में बीजेपी के पसी ने छुड़ा दिये हैं कोंग्रेश ने जी आव विदान सभा चिनाव दो अजार चोविस का ताजा ओपीनियन पोल जारी हुआ है आ आपको बताएंगे पूरा ताजा आँखो देखा हाल आपके साथ सेर करेंगे आपको बतादे छाड़ इसका जादू ही जो आकड़ा है जो भी पार्टी पार करेगी वही इस बार सत्ता में आईगे आप सभी जानते हैं और आपको बतादे 2019 में बीजेपी जो है वो जननाय जननायक जनता पार्टी के साथ मिलकर के अपनी सरकार बनाई थी और जननायक जनता पार्टी की 10 सीटे थी इस बार जननायक जनता पार्टी को कितनी सीटे दी जा रही है ये आप जानेंगे वही आम आदमी पार्टी जो है वो पहली बार सभी 90 सीटों पर चुनाव लड़ है उनको कितनी सीटे मिलेगी और दूसरी बात करें जो पुरानी पार्टी अरियाना की इंडियान नैशनल लोकदल उसको कितनी सीटे मिलने का अनुमान है क्या वो सत्ता से बेदखल कर दी गई है देखी गभई यह आपको बता दे अरियाना में जो अमबारा जिला है बता दे जो सीट जीत के आएजी 2019 में इस बार पिछटती हुई दिखाई दे रही है एक सीट बीजेपी दो सीट कोंग्रेस एक सीट जननायक जनता पार्टी अपने खाते में लेती हुई दिखाई दे रही है और आइनल्ड और बीएसपी यानि कि हम बात करें जो मायावती की पार्टी यह दोनु मिल कर के चुनाव लड़ रही है इनको एक भी सीट नहीं मिलेगी आम आदमी पार्टी और अन्रे को भी एक भी सीट मिलने का नुमान नहीं है अरियाना में बात करेंगे अगले जिले मेवाद की जिहां नो की नो में तीन सीटे हैं तीन की तीन सीटे कोंग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही आपको बता दे कोंग्रेस जो है वो बड़त बनाये हैं अरियाना में कोंग्रेस को तीन सीटे मिलने का नुमान है यहाँ पे मेवाद जिले से बात करेंगे गुडगावा की गुडगावा की चार लोकसवा सीटो बाद आपको बता दे विदान सबा की चार सीटे है लोकसवा की सीटो में जिस परकार से बीजेपी ने बाजी मारी थी गुडगाव में इस बार बीजेपी जो है वो इस बार भी बाजी मारती दिखाई दे रही है चार विदान सभा मैंसे दो बीजेपी को एक कोंग्रेस को और एक बीजेपी के खाते में वही एक आयनल्ड के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है फरीदाबाद से वही जनना एक जनता पर्टी का खाता नहीं कुलेगा आम आद्मी पर्टी को बेएक शीट भी नहीं मिलेगी बात करेंगे जीन्द की पांच विदान सभा सीटों में से जीन्द में जी हां ताबर तोड ताबर तोड जीन्द में से तीन गॉंगरेस जीतने जा रही है तीन गॉंगरेस और एक भीजे पी के खाते में शीट जाएगी और एक शीट जाएगी बहुजन समाज mix party और INLD के खाते में। आइनल्डी जो है वो भी एक सीट जीत भी दिखाई दे रही है बात करेंगे महंदरगड की महंदरगड में टककर है वही जियार राव दान सेंग अब एक बार फिर से जीतते हुए नजर आ रहे है महंदरगड की चार विदानसवा सीटों में से दो कोंग्रेसोर दो बीजेप की खाते में जाते हुए दिखाई दे रही है बीजेपी को यहां पे बहरी नुक्सान यानि कि हम बात करेंगे दो ही सीटों पर संतोस करना पड़ेगा बात करेंगे मेवात की उसके बाद करनाल की करनाल की बात करेंगे पांच विदानसवा सीटों में से तीन सीट बीजेप मंत्री खट्र का दब दबा रहा है लेकिन यहां पे अभी भी दब दबा जो है वो बरकरार है बात करेंगे रेवाडी की रेवाडी की सीट है 3 जो एक इकलोती सीट है बावल की बावल की जो सीट है उसमें बीजेपी को बढ़त मिलती हुई दिखाई दे रही है और यहाँ पर रेवाडी की और दो सीटे हैं यहाँ पर कॉंग्रेस जीती हुई दिखाई दे रही है बात करेंगे पंचकुला की दो सीटे है पंचकुला में और दो की दो सीटे एक कांग्रेस और एक बीजेपी की खाते में जाती भी दिखाई दे रही है पंच कुलाव विधान सबा से बद करेंगे अगले जिले जी हाँ हिसार की साथ सीटे है हिसार में साथ सीटों में से अब कोंग्रेस को पांस सीट सबसे जादा सीट कोंग्रेस को मिलती हुई दिखाई दे रही है और इसार में जनना एक जनता पार्टी दूसें सिंग चोटाला खोद चुनाओ लड़ रहे है लेकिन यहाँ पे एक भी सीट यहाँ पे दूसें सिंग चोटाला की पार्टी को मिलते हुए नजर नहीं आ रही है दो सीट है यहाँ पे BJP निकालेगी पांस सीटे कॉंग्रेस अपने खाते में निकालने का यहाँ पे दमखम रख रही है बात करेंगे रोतक की रोतक में जी हाँ चार सीटे है चार सीटों में से तीन सीट कॉंग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है वही हम बात बात करेंगे एक सीट जो है वो बीजेपी अपने खाते में लेके आएगी बात करेंगे अगले जिले पाणी पत कीजिया पाणी पत में चार सीटों में से दो दो का जो आंकडा है दो बीजेपी और दो कॉंग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है यानि कि चार की चार सीटे कोंग्रेस के खाते में जाती हुए दिखाई दे रही है जजर से और जजर विदान सवा में अब चार की चार सीटे कोंग्रेस के खाते में बात करेंगे दादरी की दादरी में दो सीटे है और दो की दो सीटे कोंग्रेस के खाते में जाती हुए दिखाई द वह कोई भी हो आमादवी पार्टी एक सीट बीजेपी को भी मिलेगी बात करेंगे सोनी पत कीजिया सोनी पत में 6 सीटों में से 4 कोंगरेस 2 सीट यहाँ पे जीत हुई नजर आ रही है बारतिय जनता पार्टी और यहाँ पे खाता नहीं कुलेगा जननाय जनता पार्टी का बात करेंगे सिर्शा की 5 सीट में से 3 स ऌफ्ल स्वाप से एक सीटी a92 और एक घreten अबष्टरी की खाटी में जाती हुए दिखाई दे रही है। और आपको बता दें, बीजेपी जन्यनाएक जन्ता पार्टी और आयनल्डी का खाता नहीं खुलेगा, आम अदमी पार्टी को भी सीट नहीं मिलेगी, बात करें आपको बता दें तो बैस सबसे ज़्यादा जो सीटे हैं वो कौंगरे 56 सीटों के साथ, पहले नंबर पर अपन बिलाएं तो 6 सीटे अदर्स और आयनल्डी और यहाँ पे हम पासवा की बात करें, इनकी सभी की बिलाकर की 6 सीटे और कोंगरेस की 56 सीटे और बीजेपी जो है वो 28 सीटों पर दूसरे नंबर की पार्टी बन करके उपर रही है, सीटों का जो आकड़ा है अनुमान है, इसक के मताबित कोंगरेस जो है पनी सरकार बनाती हुई नजर आ रही है, आप मुझे कमेंट करें आपको किसनी सरकार देखनी है, धन्यवाद